Welcome to back English grammar में एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका BPS five to fifteen job जो आईबीएस सक्खर करंटली जो कंडक्ट कर रही है। उसके हवाले से हमने आर्टिकल के पूरे लेक्चर पाँच डिलीवर करके सेंड किए हुए, अपलोड किए हुए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, आप देख सकते हैं। और आज हमारा पार्ट टू है लेक्चर नंबर वन का प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन ने पिछले लेक्चर पार्ट वन में हमने सीखा था फ्रॉम ऑफ का यूज जो इंतहाई इम्पोर्टेंस है, और अमंग और बिटवीन का भी हमने साथ साथ सीखा था। आज हम पढ़ेंगे, आज हम सीखेंगे प्रीपोजिशन का यूज, जिसमें हमारे पास अंडर, बीनीथ, अपोजिट, बिसाइड हम प्रीपोजिशन इसको कवर करेंगे डिटेल से। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ एक रिक्वेस्ट, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं और एक ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बात कमेंट लाजमी करें कि हमारी वीडियो आपको कैसे लगी। क्योंकि तो फर्स्ट प्रीपोजिशन हमारे पास है अंडर। अंडर की मीनिंग क्या है? अंडर की मीनिंग है नीचे, ठीक है, नीचे मगर स्पेस हो, फासला हो, डिस्टेंस हो, ठीक है, चीज के बीच में। अंडर हम कहाँ यूज करते हैं? अंडर हम वहां पर यूज करते हैं अगर किसी दो चीज के बीच में कोई फासला हो, कोई एक चीज नीचे हो, तो वहां पर जो है हम अंडर का यूज करते हैं। आप आपने जो है Matric नहीं बल्कि इंटर में तो नेम ट्री पढ़ा होगा, जिसमें अंडर को एक स्पेसिफिक प्रीपोजिशन प्रीपोजिशन के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। तो एग्जाम्पल के साथ सीखते हैं कि स्पेस कैसे होना चाहिए। लेट्स एग्जाम्पल लेते हैं। I am under the neem tree, मैं नीम ट्री के नीचे हूँ। आपको पता है कि नीम जो ट्री है ऊपर है, उसके नीचे हूँ, मतलब स्पेस है, स्पेस होता है, ठीक है। तो अंडर यूज करते हैं अगर कोई चीज नीचे और स्पेस में हो तो हम वहां पर अंडर का यूज करते हैं। उसके बाद हमारे पास है बीनीथ, जो सेम टू सेम है मगर इसका पॉजिटिव है अंडर का। बीनीथ का यूज हम कहां पर करते हैं? बीनीथ, बीनीथ की मीनिंग एक्चुअली में वही सिंपल नीचे मगर स्पेस ना हो, स्पेस ना हो। यहाँ पर हम स्पेस देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम जो है कंप्लीटली स्पेस नहीं देते हैं।
एग्जाम्पल लेते हैं, my foot is beneath the truck, मेरा पाँव ट्रक के नीचे है, ठीक है, ट्रक के नीचे, इसका मतलब क्या है, टायर के नीचे, ठीक है, टायर, मेरा पाँव टायर के नीचे है, फासला कोई भी नहीं है, ठीक है, जहाँ पर फासला नहीं होता, डिस्टेंस नहीं होता, स्पेस नहीं होता, वहाँ पर हम बीनीथ का इस्तेमाल करते हैं। जहाँ पर स्पेस होता है वहाँ पर हम अंडर का यूज करते हैं। उसके बाद जो है नेक्स्ट प्रीपोजिशन हमारे पास है अपोजिट। अपोजिट हमारे पास जो है नेक्स्ट प्रीपोजिशन है अपोजिट। अपोजिट की मीनिंग क्या है? अपोजिट की मीनिंग है, अपोजिट की मीनिंग है आमने सामने, आमने सामने। Ali is opposite me, Ali मेरे सामने है, ठीक है, आमने सामने जो होता है कोई भी चीज़ तो हम वहाँ पर अपोजिट का यूज़ करते हैं, ठीक है। वेरी जो है सिंपल है प्रीपोजिशन। उसके बाद नेक्स्ट प्रीपोजिशन हमारे पास है in front. In front, in front की मीनिंग है सामने, ठीक है, सामने नहीं आगे। इन फ्रंट की मीनिंग क्या है, आगे, ठीक है। लेट सपोज करते हैं Ali is in front me, Ali मेरे आगे है, ठीक है, अली मेरे आगे है, ठीक है। ये प्रोसेस से देख ले, सिंबल्स निशानियों के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर आप सीख सकें। तो प्लीज़ एक बार फिर से वही कहानियाँ दोहराएँगे जो दोहराते हैं हर वीडियो में, हर लेक्चर में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन को दबाएँ ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। Thank you for watching. Next video जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ही इम्पोर्टेंस है, उस वजह से हमने लेक्चर थर्ड सॉरी लेक्चर टू में जो है हमारा पार्ट थ्री जो वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम सीखेंगे डिटेल से जो है कम्प्लीटली, हो सकता है फिफ्टीन या ट्वेंटी मिनट की वीडियो हो, जिसमें हम पढ़ेंगे मेजर्स ऑफ ऑफ की of preposition O F, in और एट का यूजेस पढ़ेंगे, जिसका बहुत ही इंपॉर्टेंस है।